लेकिन इस पूरे घटनाक्रम में अचानक से एक नाम भी सामने आया है और वो नाम है Neville Roy Singham का। आप सभी सोच रहे होंगे, आपको समझाने की कोशिश करते हैं, प्रोपेगेंडा को भी आप जरा समझ लीजिए, इस बड़ी स्क्रीन के जरिए आपको जल्दी से समझा देते हैं। देखिए, चीन का प्रोपेगेंडा फैलाने वाला ये नाम कौन है? Neville Roy Singham. सीसीपी के साथ मजबूत संबंध है सिंघम, रॉय सिंघम के। और ये देखिए तस्वीर भी हम आपको दिखा रहे हैं, मेरे पीछे जो ये आप तस्वीर देख रहे हैं यही वो नाम है Neville Roy Singham, यही वो शख्स हैं जिनके साथ सीसीपी के मजबूत संबंध हैं। और Neville Roy Singham किस तरीके से देखिए, भारत, ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, अमेरिका, सीसीपी के साथ मजबूत संबंध स्थापित किए हुए हैं Neville Roy Singham ने। भारत के साथ न्यूज क्लिक को फंडिंग का जो आरोप लगाया जा रहा है, इसी के साथ 9 फरवरी 2021 में ईडी का छापा भी पड़ा था न्यूज क्लिक को लेकर, क्योंकि फंडिंग कहीं ना कहीं सवालों के घेरे में। 10 करोड़ की एफडीआई का भी उसमें जो खुलासा है वो हुआ था, यह भी एक गंभीर आरोप था। अन्य कंपनी से 20 करोड़ की फंडिंग हुई है, दूसरी कंपनियों से ये फंडिंग जो है वही सवालों के घेरे में। एडिटर को फंडिंग की जानकारी ना होना, यह भी दिलचस्प था कि एडिटर को इस फंडिंग की जानकारी नहीं थी, जिस जिस तरीके से 10 करोड़ की एफडीआई और अन्य कंपनियों से 20 करोड़ की फंडिंग, और इसी को लेकर अब हमलावर है बीजेपी और घेर रही है राहुल गांधी को सीधे। राखी बख्शी जी, सबसे पहले आप ही के पास आती हूं, क्या लग रहा है ये सिर्फ सियासत जो जैनेन्द्र कह रहे थे या फिर राहुल को एडवांटेज ना मिल जाए, यही रणनीति इसके पीछे?
देखिए, पहले तो ये मैं कहना चाहूँगी कि as a member of parliament उनकी सदस्यता बहाल फिर से हुई है, तो अब वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन के पार्लियामेंट में आए हैं, इसका सभी को स्वागत करना ही चाहिए। उनकी पार्टी ने तो बहुत ही उत्साह दिखाया, जैसा हमने देखा मिठाइयाँ बटी हैं। लेकिन चूंकि अब बहुत सारी नज़रें सियासी तौर पर राहुल गांधी की तरफ है, खासकर जो इंडिया अलायंस है वो बहुत मजबूती के साथ उनके वापस आने के बाद एक उत्साह में दिख रहा है, तो कहीं ना कहीं अब बहुत सारे और पॉलिटिकल एंगल्स इसमें जुड़ ही जाएंगे और ये शायद एक्सपेक्टेड था। तो जिस तरह से आप न्यूज़ क्लिक के ऊपर अब बातचीत हो रही है, हालांकि ये बहुत बड़ा, इसमें भी एक और इन्वेस्टिगेशन का विषय है, बहुत सारे आयामों को देखे देखा जाना चाहिए। लेकिन जहां तक जो पाया गया है कि इसमें चीनी एंगल है, मुझे लगता है कि इसको और देखना चाहिए पहले।
ठीक है,
सिर्फ ये आ, कह देना ही उचित नहीं होगा, लेकिन कहीं ना कहीं पूरे मामले को और गहरे तौर पर, गहन तौर पर देखना होगा और कहीं ना कहीं इसको सियासी मोड़ देने से अच्छा है कि इसकी पूरी जानकारी हासिल की जाए।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, रामकृपाल जी, ठीक है,
लेकिन जरूर ये है कि वो वापस आए हैं और अगर राहुल गांधी वापस आए हैं तो राजनीति जो है वो गर्म होने के आसार पूरे थे।
ठीक है, इसको देखेंगे आगे। रामकृपाल जी, मतलब ये ठीक है एक काट के तौर पर, क्योंकि अभी तक विपक्ष जो है वो हमलावर था, लेकिन जब राहुल की वापसी हुई तभी ये तमाम आरोप क्यों याद आ गए, तभी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके चाइना का जिक्र क्यों किया जाने लगा?
श्रीन जी देखिए, जब ये सेशन शुरू हुआ उसके ठीक 24 घंटे पहले मणिपुर की एक क्लिप आई जो मई की थी।
हम्म,
और आज राहुल गांधी की सदस्यता जैसे ही बहाल होती है, न्यूज़ क्लिक का मामला आ जाता है।
हम्म।
हालांकि न्यूयॉर्क टाइम्स ने छापा था और आज तमाम अखबारों में ये छप चुका है डिटेल। तो ये संयोग है या प्रयोग, मैं इस पर कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। लेकिन देखिए, राजनीति में क्या होता है कि परस्पर विरोधी जो ताकतें हैं उनको कोई भी चीज़ मिल जाएगी तो दूसरे पर हमले का मौका छोड़ते नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
ना सोकाल I N D I A ने छोड़ा है, ना बीजेपी छोड़ रही है, एनडीए छोड़ रही है। तो ये, ये देखिए अब चलेगा और ये 24 तक ही नहीं, उसके आगे भी चलेगा।
हम्म। ठीक है।
लेकिन एक बात मैं ये कह रहा हूं कि देखिए, हम लोगों की याददाश्त में ये चीज़ें, जब 2021 में जब ये इस पर छापा पड़ा था, हमारे देश के तमाम सोकाल बड़े बुद्धिजीवी निकल करके सड़कों पर आ गए थे और तमाम तरह के उनके रिएक्शंस थे, इंक्लूडिंग पॉलिटिकल पार्टीज, कि ये देश की फ्रीडम पर हमला है, आज़ादी पे हमला, स्पीच पर हमला है, फलाना ढकाना।
हाँ।
न्यूयॉर्क टाइम्स, जिसको केजरीवाल जी कहते थे कि दुनिया का सबसे बड़ा अखबार है, जिसमें उनका विज्ञापन छपा था, तो बड़ा हो या नहीं हो, लेकिन आज जब न्यूयॉर्क टाइम्स ने पूरा इन्वेस्टिगेशन किया है, और देखिए भारत तो उसमें एक जगह पे है, पूरी दुनिया में ये जो सिंघम महोदय हैं ये वामपंथ के सबसे बड़े झंडा बरदार हैं, जिनके पास आप जानते हैं इसके पहले सोरस जी थे।
हम्म। हम्म। ठीक है सर।
तो आजकल के वामपंथ तो ये था पूंजीवाद के खिलाफ था, लेकिन दुनिया के कुछ बड़े पूंजीपति आजकल वामपंथ का झंडा लेके घूम रहे हैं।
हाँ। हम्म।
और उसमें ये जो है रिपोर्ट है चाइना,
ठीक है सर, लेकिन वही जो आप कह रहे थे ना कि ठीक एक दिन पहले छप भी गया, उसी टाइमिंग को लेकर भी सवाल उठते हैं, क्योंकि आज 136 दिन के बाद राहुल गांधी जिस तरीके से इस पूरे उससे निकले और फिर संसद में गए, तो ऐसे में सवाल उठता है। और अजय सेतिया जी, अब आपके पास आते हुए क्या लग रहा है जो यहां पर कह रहे थे, ये संयोग या प्रयोग, क्या समझ आ रहा है आपको?
देखिए, रामकृपाल जी <clears throat> बहुत अच्छी तरह जानते हैं, बहुत अनुभवी हैं।
हाँ।
हमेशा से ये होता रहा है कि जब पार्लियामेंट का सेशन होता था उससे पहले जो इन्वेस्टिगेटिव न्यूज़पेपर्स होते थे वो कुछ ऐसा बम फेंकते थे कि उसके बाद फिर सारा संसद सत्र उसी पर ही चलता रहता था। अब जमाना बदल गया है तो अब सोशल मीडिया से कुछ चीज़ें निकलती हैं।
हम्म।
ये सोशल मीडिया से निकला था मणिपुर वाला मामला और ये न्यूयॉर्क टाइम्स से निकला है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि क्या भारत के चुनाव अमेरिका और चीन के लिए इतने महत्वपूर्ण हो गए हैं कि अमेरिका की वामपंथी लॉबी भी और चाइना की वामपंथी लॉबी, बिल्कुल इसमें कोई शक ही नहीं है।
तो क्या आपको प्रोपेगेंडा कोई नजर आ रहा है इसके पीछे?
जॉर्ज सोरोस जी का उन्होंने नाम लिया और अब ये दूसरे सज्जन आ गए हैं। ये पूरी की पूरी अमेरिका की जो वामपंथी लॉबी है वो पूरी की पूरी चाहती है कि मोदी सरकार जाए।
हाँ। हाँ।
चाइना चाहता ही है कि मोदी सरकार जाए। तो इस प्रकार ये दुनिया भर के वामपंथी एक तरफ इकट्ठे हुए हैं और they are supporting Rahul Gandhi, there is no doubt, क्योंकि <clears throat> जो एम्बेसी में जिस प्रकार राहुल गांधी गए उसको डिनाई किया गया, जो चाइना में राहुल गांधी गए वहाँ कोई समझौता पार्टी टू पार्टी हुआ, वो क्या हुआ कुछ जाहिर नहीं हो रहा है।
हाँ। ठीक है,
तो कुछ चीज़ें बाहर आ रही है। लेकिन एक सवाल जो राखी जी ने उठाया था कि वो संसद में आए हैं, उनका स्वागत किया, लेकिन <clears throat> सवाल यह है कि 2013 के सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का क्या होगा।
हाँ, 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 हम्म,
दो हज़ार तेरह का जजमेंट ये था कि जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा 8(4 इसलिए हटाई गई थी क्योंकि सांसद और विधायक जब उनको सजा होती थी तो अगली अदालत से स्टे ले लेते थे, फिर वो अगली अदालत से स्टे ले लेते थे, वो चुनाव लड़ते भी रहते थे, सांसद विधायक बने भी रहते थे।
हाँ, ठीक है, हाँ, हम्म,
अब वो धारा इसलिए खत्म की गई थी। अब धारा तो खत्म कर दी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट फिर स्टे दे रहा है, तो वो तो नल एंड वाइड हो गया फिर फैसला।
ठीक है सर, हाँ, हाँ, ठीक है सर। मुकेश जी मैं आपके भी पास आऊंगी, लेकिन।
जैसे ही घड़ी का कांटा दोपहर ढाई पे आए, बबीता जी का दिल सास बहू साजिश के लिए मचल जाए। और ये है इनकी बहू। पूरे दिन ऑफिस की टेंशन हो जाए गॉन जब ये करें अपना फेवरेट शो फ्री टाइम पे ऑन। इनकी तरह आप भी देखें अपना फेवरेट शो अपने टाइम पर और डाउनलोड कीजिए ABP लाइव ऐप अपने स्मार्ट टीवी पर।
ABP NEWS आपको रखे आगे।